बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
नमस्कार, VKB news के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। प्रदेश की बड़ी खबरें आज राजनीति के ही इर्द गिर्द घूमती नजर आ रही है। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों में घिरे महाराष्ट्र सरकार के परिवहन मंत्री अनिल परब ने कहा है कि मैं अपने बेटे की कसम खाकर कहता हूं कि मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। याद रहे, सचिन वाजे ने भी आरोप लगाया था कि परब ने उसे बीएमसी ठेकेदारों को धमकाकर पैसे वसूल कर देने को कहा था। इसके अलावा मुख्यमंत्री राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने की बात सामने आ रही है। उद्धव ठाकरे ने कहा कि अतिथि देवो भव हमारी संस्कृति है, इसलिए यदि हम उन्हें सुविधाएं मुहैया कराएं तो विदेशी पर्यटक भी अन्य लोगों को महाराष्ट्र आने का सुझाव देंगे। मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी पत्र लिखा है। उन्होंने मुंबई से हैदराबाद और पुणे से औरंगाबाद हाई स्पीड रेलवे मार्ग शुरू करने की मांग की है। इस बीच महाराष्ट्र अन्न व औषधि विभाग ने अनाज के कारोबार करने वालों को चेतावनी दी है कि वे लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन के बिना अनाज की खरीद फरोख्त न करें। ऐसा न करने वाले कारोबारियों को कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दी गई है, जिसके तहत उन्हें 5 लाख रुपए तक का जुर्माना और 6 महीने तक कारावास की सजा हो सकती है। अब बात अदालत की। ठाणे कोर्ट ने गीतकार जावेद अख्तर को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने यह नोटिस पिछले दिनों राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बारे में अख्तर की ओर से दिए गए बयान को लेकर दायर किए गए दावे पर सुनवाई के बाद दिया है। तो आइए प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को अब विस्तार से जानते हैं।
महाराष्ट्र सरकार में परिवहन मंत्री अनिल परब प्रवर्तन निदेशालय के सवालों का सामना कर रहे हैं। घर से निकलते समय परब ने मीडिया कर्मियों से कहा कि मैं अपने बेटे की कसम खाकर कहता हूं कि मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। अनिल पर मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप है। सचिन वझे ने भी परब पर यह आरोप लगाया था कि परब ने उसे बीएमसी ठेकेदारों को धमकाकर पैसे वसूल कर देने को कहा था। महाराष्ट्र बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व सांसद किरीट सोमैया ने भी अनिल परब पर धोखाधड़ी और रत्नागिरी के दापोली इलाके में 10 करोड़ रुपए मूल्य के अवैध साई रिसोर्ट को बनाने का आरोप लगाया है। सोमैया के अनुसार उन्होंने कृषि योग्य भूमि पर पिछले साल कोरोना काल में निर्माण कार्य करवाया है। इसके लिए किसी भी प्रकार की अनुमति भी नहीं ली गई थी। परब ने 11 मई 2021 को जाली दस्तावेजों के जरिए इस रिसोर्ट को नियमित कराने का प्रयास किया था। जानकारी के अनुसार अनिल परब ने 19 जून 2019 में 42 गुंटा कृषि योग्य भूमि विभाष साठे से खरीदी थी। जमीन खरीदने के सात दिन बाद यानी 26 जून 2019 को उन्होंने स्थानीय निर्मल ग्राम पंचायत को पत्र लिखकर बताया कि उन्होंने साठे से जमीन खरीद ली है, जिस पर पहले से ही रिसोर्ट बना हुआ है। उन्होंने पत्र में कहा कि यह रिसोर्ट नियमों के तहत बना है, इसलिए इस पर मेरे नाम का प्रॉपर्टी टैक्स जारी किया जाए। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि अतिथि देवो भव हमारी संस्कृति है, इसलिए यदि हम उन्हें सुविधाएं मुहैया कराएं तो विदेशी पर्यटक भी अन्य लोगों को महाराष्ट्र आने का सुझाव देंगे। पर्यटन विभाग पहले उदासीन था, लेकिन हमने पर्यटन के महत्व को जाना है और अब हम इस ओर ध्यान दे रहे हैं। पर्यटन कई राज्यों और देशों के राजस्व का जरिया है। उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने कहा कि महाराष्ट्र ही एकमात्र ऐसा राज्य है जिसे प्रकृति ने सब कुछ दिया है। गढ़, किले, समुद्री तट, निर्भीक पर्यटन, धार्मिक स्थल, शैक्षणिक और पर्यटन स्थल जैसा सब कुछ है। बस हमें वहां पर बुनियाद सुविधाएं पहुंचाने पर ध्यान देना चाहिए। सिंधुदुर्ग जिले में शुरू होने जा रहे चिपी हवाई अड्डे से निश्चित रूप से कोंकण के पर्यटन को फायदा होगा। राज्य के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने कहा कि राज्य में पर्यटन की असीम संभावनाएं हैं, बस उसे प्रचारित करने तथा वहां पर बुनियादी सुविधाएं प्रदान करने की जरूरत है, जिस पर हमारी सरकार काम कर रही है। राज्य में आने वाला हर पर्यटक हमारा ब्रांड एम्बेसडर होना चाहिए। उन्होंने बताया कि बीएमसी के बाद बॉम्बे हाईकोर्ट व मुंबई विश्वविद्यालय की इमारत भी पर्यटकों के लिए खोली जा रही है। वर्षों से लंबित आतिथ्य क्षेत्र को उद्योग का दर्जा देने का निर्णय लिया गया है। चिपी एयरपोर्ट के बाद विश्व स्तरीय होटल व्यवसायी कोकण आने को आतुर है। अगले कुछ वर्षों में महाराष्ट्र दुनिया को सही मायने में दिखाएगा। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर मुंबई से हैदराबाद और पुणे से औरंगाबाद हाई स्पीड रेलवे मार्ग शुरू करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार Mumbai Nashik Nagpur high speed train परियोजना के लिए पूरा सहयोग करेगी, लेकिन केंद्र सरकार मुंबई से जालना और नांदेड़ मार्ग के जरिए हैदराबाद और पुणे से औरंगाबाद को हाई स्पीड रेलवे से जोड़े। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रस्तावित Mumbai Nagpur high speed railway मार्ग जालना तक हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे महाराष्ट्र समृद्धि महामार्ग के समानांतर जा रहा है। राज्य सरकार ने जालना से नांदेड़ के दौरान एक्सप्रेस महामार्ग शुरू करने का फैसला किया है। राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण ने पहले ही नांदेड़ से हैदराबाद शहर को एक्सप्रेस महामार्ग से जोड़ने के लिए तय किया है। इसलिए जालना और नांदेड़ मार्ग के जरिए मुंबई से हैदराबाद हाई स्पीड रेलवे मार्ग शुरू करना अधिक उचित होगा। इसके अलावा पुणे और औरंगाबाद शहर को भी स्पीड रेलवे मार्ग से जोड़ा जाना चाहिए। इससे दोनों शहरों के अलावा नासिक को भी बड़ा फायदा होगा, क्योंकि फिलहाल मुंबई और Nagpur के कारण मुंबई, नासिक, औरंगाबाद एक दूसरे से जुड़ेंगे। मुंबई से हैदराबाद मार्ग शुरू होने पर मुंबई और पुणे स्पीड रेलवे मार्ग से जुड़ जाएंगे। इसके अलावा राज्य सरकार ने पुणे से नासिक स्पीड रेलवे मार्ग भी प्रस्तावित किया है। इससे यह सभी शहर अपने आप एक दूसरे से जुड़ जाएंगे। इससे उद्योग और व्यापार, विशेष रूप से ऑटोमोबाइल उद्योग को बड़ा फायदा हो सकेगा। महाराष्ट्र अन्न व औषधि विभाग ने अनाज के कारोबार करने वालों को चेतावनी दी है कि वे लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन के बिना अनाज की खरीद फरोख्त न करें। ऐसा न करने वाले कारोबारियों को कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दी गई है, जिसके तहत उन्हें पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना और छह महीने तक की कारावास की सजा हो सकती है। यह नियम पूरे राज्य में लागू है। बता दें कि अन्न सुरक्षा व मानद अधिनियम के तहत जिन कारोबारियों का वार्षिक टर्नओवर 12 लाख रुपए से ज़्यादा है, उनके लिए लाइसेंस लेना अनिवार्य है, जबकि सालाना 12 लाख रुपए से कम टर्नओवर वाले कारोबारियों को रजिस्ट्रेशन कराना होगा। लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन अर्ज किया जा सकता है। जरूरी कागजात और शुल्क भरने के बाद कारोबारियों को लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया जाएगा। इस बारे में विस्तृत जानकारी भी वेबसाइट से हासिल की जा सकती है। अनाज के कारोबार से जुड़े कारोबारियों के लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन और नवीनीकरण में मदद के लिए अन्न व औषधि प्रशासन विभाग 1 से 7 अक्टूबर तक विशेष मुहिम चलाई जाएगी। सरकार का मानना है कि इससे काफ़ी हद तक मिलावटखोरों पर नकेल कसी जा सकेगी। त्योहारों के दौरान बड़े पैमाने पर खाद्य सामग्रियों में मिलावट की खबरें आती है। अब पूरी तरह पारदर्शिता लाने की कवायद की जा रही है। महानगर की ठाणे कोर्ट ने गीतकार जावेद अख्तर को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने यह नोटिस पिछले दिनों राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बारे में अख्तर की ओर से दिए गए बयान को लेकर दायर किए गए दावे पर सुनवाई के बाद दिया है। एक चैनल पर उन्होंने आरएसएस की तुलना तालिबान से की थी। कहा था कि तालिबान व हिंदू राष्ट्र की चाहत रखने वाले लोगों में विलक्षण समानता है। जैसे तालिबान इस्लामिक राष्ट्र चाहता है, वैसे कुछ लोग हैं जो हिंदू राष्ट्र चाहते हैं। इस तरह से तालिबान व हिंदू राष्ट्र की चाहत रखने वालों में गजब की समानता है। अख्तर के इस बयान के बाद सामाजिक कार्यकर्ता विवेक चंपनेरकर ने अख्तर के खिलाफ ठाणे कोर्ट में दावा दायर किया है। दावे में चंपनेरकर ने अख्तर से एक रुपए के नुकसान भरपाई की मांग की है और ऐसे बयान देने से रोकने का निर्देश देने का आग्रह किया है। दावे में कहा गया है कि अख्तर ने यह बयान सुनियोजित करके दिया है, जिसका उद्देश्य आरएसएस की छवि धूमिल करना व मानहानि करना है। कोर्ट ने इस दावे पर गौर करने के बाद अख्तर को कारण बताओ नोटिस जारी किया और मामले की सुनवाई 12 नवंबर 2021 तक के लिए स्थगित कर दी।
देश के कई प्रदेशों में चुनाव और उपचुनाव का दौर है। इस बीच खाली पड़ी लोकसभा की तीन सीटों और विधानसभा की तीस सीटों पर उपचुनाव के लिए तारीख का ऐलान हो गया है। चुनाव आयोग ने अधिसूचना जारी कर बताया है कि इन सभी सीटों पर 30 अक्टूबर को चुनाव होंगे। दूसरी तरफ हैरान करने वाली खबर यह है कि बसपा विधायक रामबाई सिंह का एक बयान काफी सुर्खियों में है। उन्होंने कल ही कहा था कि आटे में नमक बराबर रिश्वत चल सकती है। बता दें, रामबाई सिंह पथरिया विधानसभा सीट से बहुजन समाज पार्टी की विधायक है। एक खबर परेशान करने वाली भी है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने उत्तर आंध्र प्रदेश और उससे सटे दक्षिण ओडिशा के लिए एक पूर्व चक्रवात चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के अनुसार यह शनिवार तक तेज होकर एक चक्रवाती तूफान में बदल जाएगा, जो रविवार शाम को दक्षिण ओडिशा उत्तरी आंध्र प्रदेश तट को पार करेगा। राजनीतिक क्षेत्र से भी हैरान करने वाली खबर है। वामदल के नेता रहे कन्हैया कुमार आज कांग्रेस में शामिल होंगे। कन्हैया कुमार लोकसभा में वामदल से उम्मीदवार भी रह चुके हैं। कांग्रेस उनकी स्वागत में लगी है तो भाजपा कटाक्ष करने का कोई अवसर नहीं छोड़ रही है। लेकिन शर्मसार करने वाली खबर यूपी की राजधानी लखनऊ से है। मानसिक रूप से बीमार युवती के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया है। आठ आरोपियों ने पीड़िता के कपड़े फाड़ दिए और उसके साथ बारी-बारी से पूरी रात rape किया। देश भर की पांच बड़ी खबरें अब विस्तार से।
देश में खाली पड़ी लोकसभा की तीन सीटों और विधानसभा की तीस सीटों पर उपचुनाव के लिए तारीख का ऐलान हो गया है। चुनाव आयोग ने अधिसूचना जारी कर बताया है कि इन सभी सीटों पर 30 अक्टूबर को चुनाव होंगे। लोकसभा की जिन तीन सीटों पर उपचुनाव होने हैं, उनमें दादरा नगर हवेली, मध्य प्रदेश की खंडवा और हिमाचल प्रदेश की मंडी सीट शामिल है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश की एक, असम की पाँच, बिहार की दो, हरियाणा की एक, हिमाचल प्रदेश की तीन, कर्नाटक की दो, मध्य प्रदेश की तीन, महाराष्ट्र की एक, मेघालय की तीन, नागालैंड की एक, राजस्थान की दो, तेलंगाना की एक और पश्चिम बंगाल की चार विधानसभा सीटों पर भी उपचुनाव होने हैं। बता दें कि दादरा नगर हवेली से निर्दलीय सांसद मोहन डेलकर का शव इसी साल फरवरी में होटल में फंदे से लटका मिला था। उनकी मौत के बाद से ही ये सीट खाली है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के खंडवा से बीजेपी सांसद नंद कुमार सिंह चौहान का भी इसी साल मार्च में निधन हो गया था। वह कोरोना से पीड़ित थे। वहीं हिमाचल प्रदेश के मंडी से बीजेपी सांसद रामस्वरूप शर्मा का भी शव उनके दिल्ली के फ्लैट में फंदे पर लटका मिला था। हरियाणा की ऐलनाबाद सीट पर भी उपचुनाव की घोषणा की गई है। इस सीट से आईएनएलडी नेता अभय चौटाला विधायक थे, लेकिन उन्होंने किसान आंदोलन के समर्थन में इसी साल विधायकी से इस्तीफा दे दिया था। देश में रिश्वतखोरी आम समस्या है। इस बीच मध्य प्रदेश की बसपा विधायक रामबाई सिंह ने बताया कि घूस का क्या पैमाना होना चाहिए।
बसपा विधायक रामबाई सिंह ने अपने एक बयान में कहा कि आटे में नमक बराबर रिश्वत चल सकती है। बता दें कि रामबाई सिंह पथरिया विधानसभा सीट से बहुजन समाज पार्टी की विधायक हैं। उनके पास सतुआ गांव के कुछ लोग अधिकारियों की शिकायत लेकर पहुंचते थे। आरोप था कि प्रधानमंत्री आवास के नाम पर सहायक सचिव हजारों रुपए वसूल रहे थे। इसी के बाद विधायक ने गांव में पहुंचकर जन चौपाल लगाई, जिसमें गांव वालों ने अधिकारियों के सामने ही उनकी शिकायत की। गांव वालों का आरोप था कि अधिकारियों द्वारा पांच से दस हजार रुपए तक घूस ली जाती है। ग्रामीणों की शिकायत के बाद बसपा विधायक रामबाई ने कहा, हजार रुपए लेते तो कोई परेशानी नहीं थी, आटे में नमक चलता है, हम तुमसे मना नहीं कर रहे हैं, किसी से पूरी थाली कैसे छीन सकते हो? हमें भी पता है कि अंधेर नगरी चौपट राजा चला रहा है, मगर इतना भ्रष्टाचार ठीक नहीं। कहा कि सवा लाख के घर में पाँच दस हजार की रिश्वत लेना गलत है। इस दौरान विधायक ने रोजगार सहायक से कहा कि अगर तुम्हारी बात की जाए तो तुम्हारे घर में एक लाख रुपए का बाथरूम बना होगा और यहाँ गरीब सवा लाख में अपना पूरा घर बना रहे हैं। इसके बाद भी यदि आप उनसे पाँच से दस हजार रुपए लेंगे तो शर्मानी चाहिए। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने उत्तर आंध्र प्रदेश और उससे सटे दक्षिण ओडिशा के लिए एक पूर्व चक्रवात चेतावनी जारी की है। ये चक्रवात 24 सितंबर को पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर निम्न दबाव क्षेत्र के रूप में शुरू हुआ, जिसके बाद 25 सितंबर की दोपहर तक ये बंगाल की पूर्व मध्य खाड़ी के ऊपर रात तक एक अच्छी तरह से चिन्हित एलपीए में बदल गया। मौसम विभाग के अनुसार अब ये शनिवार तक तेज होकर एक चक्रवाती तूफान में बदल जाएगा, जो रविवार शाम को दक्षिण ओडिशा, उत्तरी आंध्र प्रदेश तट को पार करेगा। बता दें कि चक्रवाती तूफान गुलाब ने तटीय क्षेत्र पर दस्तक दी थी और रविवार देर रात तक जमीन को पार कर गया था। चक्रवाती तूफान गुलाब का एक अवशेष सोमवार शाम तक उत्तरी तेलंगाना और उससे सटे दक्षिण छत्तीसगढ़ और विदर्भ पर कमजोर हो गया था। तटीय ओडिशा, आंध्र, छत्तीसगढ़ को पछाड़ने के बाद इसने पश्चिम की ओर बढ़ना जारी रखा है। सोमवार तड़के ये महाराष्ट्र के ऊपर डिप्रेशन के रूप में दिखा। हालांकि इससे व्यापक क्षति की कोई खबरें नहीं है, लेकिन तटीय इलाकों में रहने वालों को काफी परेशानी हुई है। अब एक और नए चक्रवात के पूर्वानुमान ने हैरान परेशान कर दिया है। वाम दल के नेता रहे कन्हैया कुमार आज कांग्रेस में शामिल होंगे। कन्हैया कुमार लोकसभा में वाम दल से उम्मीदवार भी रह चुके हैं। बीते दिनों गुजरात के निर्दलीय विधायक और प्रभावशाली दलित नेता जिग्नेश मेवानी ने ये ऐलान किया था कि वो और कन्हैया कांग्रेस में शामिल होंगे। अब कांग्रेस नेता उनका जोरदार स्वागत कर रहे हैं। दफ्तर फ्लेक्स और पोस्टर से पट गया है। जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष कांग्रेस का मानना है कि कन्हैया जैसे युवा चेहरे के आने से बिहार में कांग्रेस को मजबूती मिलेगी। कांग्रेस को यह भी लगता है कि बिहार में प्रचार करने और सवर्ण समुदाय को साधने में कन्हैया कुमार मददगार साबित हो सकते हैं। बता दें कि कन्हैया कुमार ने 2019 लोकसभा के चुनाव में भाकपा के टिकट से चुनावी मैदान पर उतरे थे, लेकिन भाजपा के दिग्गज नेता गिरिराज सिंह से उन्हें हार का सामना करना पड़ा था।
राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि तब कन्हैया की प्रोफाइल लो थी, लेकिन अगर वे कांग्रेस का दामन थामते हैं तो ये उनकी राजनीतिक पारी की नई शुरुआत होगी। इस बीच कन्हैया के कांग्रेस में शामिल होने पर भारतीय जनता पार्टी की IT cell के मुखिया अमित मालवीय ने ट्वीट कर निशाना साधा है। उन्होंने लिखा है कि महज इत्तेफाक नहीं हो सकता, भारत को तोड़ने वाली ताकतों के साथ हाथ मिलाना अब कांग्रेस का उद्देश्य है। यूपी की राजधानी लखनऊ में मानसिक रूप से बीमार युवती के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया है। पीड़िता 23 सितंबर की शाम को घर से निकली थी। देर रात तक वह घर नहीं लौटी तो परिजनों ने गुमशुदगी की तहरीर पुलिस को दी थी। इधर पीड़िता रास्ता भटक गई। उसे एक ऑटो रिक्शा चालक मिला। उसने उसे घर छोड़ने की बात कहकर ऑटो में बिठा लिया। ऑटो चालक ने पीड़िता को जूस पिलाया। इसके बाद वह युवती को आलमबाग स्थित रेलवे कॉलोनी ले गया। वहां एक महिला के अलावा सात अन्य लोग मौजूद थे। उसके साथ सभी अश्लील हरकतें करने लगे। शोर मचाने पर मुंह दबा दिया, हाथ पैर दुपट्टे से बांध दिए। इसके बाद आठ आरोपियों ने पीड़िता के कपड़े फाड़ दिए और उसके साथ बारी बारी से पूरी रात rape किया। पीड़िता को 24 सितंबर की सुबह होश आया। उसने देखा कि आठों आरोपी घर में नहीं थे। आरोपियों के साथ मौजूद महिला किसी काम में व्यस्त थी। पीड़िता मौका देखकर घर से बाहर आ गई। वह किसी तरह पैदल पैदल आलमबाग पुलिस स्टेशन पहुंची। पीड़िता ने आरोपियों को एक दूसरे के नाम लेते हुए सुना था। उस आधार पर उसने पुलिस को बताया कि ऑटो चालक शिवनंदन बातों में फंसाकर ऑटो में बैठाकर ले गया था। एसपी आलमबाग विक्रम सिंह के मुताबिक मामले की गंभीरता को देखते हुए गैंगरेप साजिश रचने समेत अन्य गंभीर धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कर मामले की पड़ताल शुरू की गई।
कोरोना के कारण विषम परिस्थितियों से गुजर रही दुनिया के सामने कई यक्ष प्रश्न खड़े हो गए हैं। संपन्न देश तो भरपाई कर पा रहे हैं, लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर देश मुश्किल में है। इनमें से ही एक देश है पाकिस्तान। पाकिस्तान की चरमराई अर्थव्यवस्था के बीच एक हालिया रिपोर्ट ने बेरोजगारी की काली सच्चाई भी सामने लाकर रख दी है। हताश करने वाली बात यह है कि एमफिल जैसी डिग्री रखने वाले लोग भी वहां चपरासी की नौकरी के लिए आवेदन करने को मजबूर हैं, लेकिन चीन जैसे संपन्न देश इससे अलग अपनी साधना में जुटे हैं। पूर्वी लद्दाख में तनातनी के बीच चीन ने उत्तराखंड के बाराहोती इलाके में उकसाने वाली हरकत की है। चीन की फौज के 100 से ज्यादा सैनिक बॉर्डर पार कर भारत में घुस आए और कई इंफ्रास्ट्रक्चर को तहस-नहस कर दिया। वहां से पीछे लौटने से पहले चीनी सैनिकों ने एक पुल को भी क्षतिग्रस्त कर दिया। भारत ने इस पर कड़ी नाराजगी जताई है। हैरानी भरी खबर रूस से है। इस साल फरवरी में रूस की राजधानी मॉस्को से करीब 370 किमी दूर जररिस्क शहर की गलियों में नीले रंग के कुत्ते देखे जा रहे थे। शुरुआत में तो इसे लेकर आसपास के इलाकों में पहेली खड़ी हो गई, लेकिन फिर इशारा मिला पास में बंद पड़े एक केमिकल प्लांट पर। शोध दर शोध के बाद निष्कर्ष निकला कि कॉपर सल्फेट जैसे केमिकल्स के कारण कुत्तों के फर का रंग बदल रहा है। एक और हैरान करने वाली खबर यह है कि अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद अब तालिबान के पाकिस्तान पर कब्जे की आशंका बढ़ गई है।
अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के सुरक्षा सलाहकार रह चुके जॉन बोल्टन ने आशंका जताई है कि अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद अब तालिबानी पाकिस्तान के 150 परमाणु बमों पर कब्जा जमा सकते हैं। हैरानी और परेशानी के बीच अगर चमत्कार हो जाए तो इसे ऊपर वाले की मेहरबानी ही कहेंगे। नेपाल में बुद्धा एयर का विमान लैंडिंग गियर फंसने के बाद करीब दो घंटे तक हवा में ही अटका रहा। इस विमान से तिहत्तर यात्री सवार थे और पूरा समय यात्रियों का खौफ और मौत के डर के साए में बीता। हालांकि चमत्कार ही कहे, यात्री विमान सुरक्षित तरीके से काठमांडू के त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतर गया। हैरानी, परेशानी और चमत्कार के साथ विस्तारवादी चीन की मानसिकता को जग जाहिर करने वाली दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को आइए अब जानते हैं विस्तार से। पाकिस्तान की चरमराई अर्थव्यवस्था के बीच एक हालिया रिपोर्ट ने बेरोजगारी की काली सच्चाई भी सामने लाकर रख दी है। Pakistan institute of development economics की रिपोर्ट में बताया गया है कि देश के शिक्षित लोगों में से 24% के पास इस वक्त कोई नौकरी नहीं है। हताश करने वाली बात यह है कि एमफिल जैसी डिग्री रखने वाले लोग भी चपरासी की नौकरी के लिए आवेदन करने को मजबूर है। रिपोर्ट के अनुसार देश में बेरोजगारी दर 16% पर है, न कि सरकारी दावे के मुताबिक 6.5% पर। योजना और विकास समिति को ये भी बताया गया कि 40% शिक्षित महिलाएं बेरोजगार हैं। यहाँ तक कि ये भी बताया गया कि कुछ लोग एमफिल करने लगते हैं क्योंकि उन्हें बेहतर नौकरी नहीं मिलती, तो आगे पढ़ना उन्हें बेहतर लगता है, इसलिए उन्हें बेरोजगारों में शामिल नहीं किया जाता। लेकिन सच यही है कि उनके पास नौकरी नहीं है। समिति को ये भी बताया गया कि कम से कम 15 लाख लोगों ने हाई कोर्ट में चपरासी की नौकरी के लिए आवेदन दिया और इनमें एमफिल डिग्री धारक भी थे। वहीं देश में शिक्षित युवाओं और बच्चों को लेकर रिसर्च सरकारी स्तर पर नहीं की गई है, लेकिन विदेश में की गई है। देश में कई रिसर्च इंस्टीट्यूट काम कर रहे हैं, लेकिन उनका फायदा नहीं हो रहा। इस साल जून में रिलीज किए गए आर्थिक सर्वे में बताया गया कि covid 19 की महामारी के कारण नौकरियों पर भी भारी असर पड़ा है। पूर्वी लद्दाख में तनातनी के बीच चीन ने उत्तराखंड के बाराहोती इलाके में उकसाने वाली हरकत की है। चीन की फौज के 100 से ज्यादा सैनिक बॉर्डर पार कर भारत में घुस आए और कई इंफ्रास्ट्रक्चर को तहस-नहस कर दिया। हालात के बारे में जानकारी रखने वाले अधिकारियों ने बताया है कि वहां से पीछे लौटने से पहले चीनी सैनिकों ने एक पुल को भी क्षतिग्रस्त कर दिया। पूर्वी लद्दाख में सैनिकों की वापसी पर हो रही सकारात्मक प्रगति के बीच उत्तराखंड के इस इलाके में चीन की घुसपैठ ने खतरे की घंटी बजा दी है। बाराहोती इलाके में पहले भी चीन की ओर से घुसपैठ की जाती रही है। सितंबर 2018 में भी ऐसी खबरें आई थी कि चीनी सैनिकों ने यहां 3 बार घुसपैठ की।
उन्नीस में यह पहला इलाका था जहां चीन के सैनिकों ने घुसपैठ की थी और बाद में दूसरे इलाकों पर कब्जा करने की कोशिश हुई और फिर उन्नीस सौ बासठ की जंग लड़ी गई थी। 30 अगस्त को हुई इस घटना में आमने-सामने की स्थिति पैदा नहीं हुई, क्योंकि जब तक भारतीय सैनिकों से उनका सामना होता, पीएलए सैनिक लौट चुके थे। सुरक्षा सूत्रों ने बताया कि तुनजुनला पास पार कर 55 घोड़े और 100 से ज्यादा सैनिक भारतीय क्षेत्र में 5 किमी से ज्यादा अंदर आ गए थे। पिछले कुछ वर्षों में इस इलाके में पीएलए की ओर से घुसपैठ की मामूली घटनाएं हुई है। सरकारी अधिकारियों ने इस बात की पुष्टि की है कि चीन के सैनिक सेना के घोड़ों के साथ तुनजुनला पास पार करके बाराहोती के करीब चारागाह पर आ गए थे। इस साल फरवरी में रूस की राजधानी मॉस्को से करीब 370 किमी दूर जर रिस्क शहर की गलियों में नीले रंग के कुत्ते देखे जा रहे थे। शुरुआत में तो इसे लेकर आसपास के इलाकों में पहेली खड़ी हो गई, लेकिन फिर इशारा मिला पास में बंद पड़े एक केमिकल प्लांट पर। एनिमल एक्टिविस्ट समूहों ने शक जताया प्लांट से निकलने वाले हानिकारक केमिकल्स पर। रिपोर्ट के मुताबिक पास की फैक्ट्री से प्लेक्सी ग्लास और हाइड्रोसाइनिक एसिड निकलता था। यह एसिड हाइड्रोजन साइनाइड के पानी में मिलने पर बनता है और हाइड्रोजन साइनाइड एक बेहद जहरीला कंपाउंड होता है। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि प्लांट में अक्रेलिक ग्लास और प्रूसिक एसिड निकलता था और आशंका जताई गई कि कॉपर सल्फेट जैसे केमिकल्स के कारण कुत्तों के फर का रंग बदल रहा है। हालांकि इन कुत्तों की सेहत पर कोई असर नहीं था, लेकिन केमिकल के असर को लेकर चिंताएं जाहिर की गई। इससे रूस में केमिकल पोल्यूशन के मुद्दे ने भी रफ्तार पकड़ी। ह्यूमन सोसाइटी इंटरनेशनल उपाध्यक्ष केली ओमेरा का कहना है कि इस तरह के केमिकल्स त्वचा पर जलन और खुजली तो कर ही सकते हैं, शरीर के अंदर खून भी निकल सकता है। समय पर इलाज न मिले तो गंभीर बीमारी के कारण जान भी जा सकती है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के सुरक्षा सलाहकार रह चुके जॉन बोल्टन ने आशंका जताई है कि अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद अब तालिबानी पाकिस्तान के 150 परमाणु बमों पर कब्जा जमा सकते हैं। बोल्टन ने कहा कि अगर इस्लामिक कट्टरपंथी पाकिस्तान पर कब्जा कर लेते हैं तो परमाणु हथियार तालिबान के हाथ लग सकते हैं। इससे तालिबान के अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद अब उनके पाकिस्तान पर कब्जे की आशंका बढ़ गई है। पाकिस्तान के पास करीब 160 परमाणु बम हैं। इसके अलावा उसके पास जमीन आधारित 102 मिसाइलें हैं। पाकिस्तान ने अमेरिका से एफ सिक्सटीन फाइटर विमान खरीदा है, जिसमें 24 परमाणु लॉन्चर्स भी मौजूद हैं। जॉन बोल्टन ट्रंप के शासनकाल में अप्रैल 2018 से लेकर सितंबर 2019 तक उनके सुरक्षा सलाहकार रह चुके हैं। बोल्टन ने ये आशंका ऐसे समय पर जताई है जब पाकिस्तान में तालिबानी प्रभाव तेजी से बढ़ता ही जा रहा है। यही नहीं, तालिबान समर्थक पाकिस्तान के कट्टरपंथी मौलाना अब अपने देश में भी इस्लामी शरिया कानून को लागू करने की मांग करने लगे हैं। इस्लामाबाद के सबसे कुख्यात मदरसे जामिया हफ्सा में लगे तालिबान के झंडे को उतारने के लिए जब पाकिस्तानी पुलिस पहुंची तो उसे मौलाना अब्दुल अजीज और छात्रों के विरोध का सामना करना पड़ा। वहीं मौलाना ने दावा किया कि इस्लामाबाद प्रशासन ने शरिया लागू करने की मांग को मान लिया है।
नेपाल में बुद्धा एयर का विमान लैंडिंग गियर फंसने के बाद करीब दो घंटे तक हवा में ही अटका रहा। इस विमान में तिहत्तर यात्री सवार थे और पूरा समय यात्रियों का खौफ और मौत के डर के साय में बीता। हालांकि चमत्कार ही कहे, यात्री विमान सुरक्षित तरीके से काठमांडू के त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतर गया। एयर होस्टेस ने यात्रियों को बताया था कि विमान में तकनीकी समस्या आ गई थी, जिस वजह से उसके लैंडिंग गियर नहीं खुल रहे थे। बताया जा रहा है कि इस विमान को विराटनगर हवाई अड्डे पर उतरना था, लेकिन बाद में उसे काठमांडू ले जाया गया। दरअसल अगर किसी यात्री विमान के लैंडिंग गियर में दिक्कत आती है तो उसे या तो जबरन लैंडिंग कराया जाता है या वह विमान क्रैश हो जाता है। बताया जा रहा है कि पायलट ने कई बार काठमांडू में लैंड करने की कोशिश की, लेकिन वह असफल रहा। इसके बाद एयर होस्टेस ने बताया कि विमान का तेल खत्म किया जा रहा है ताकि विमान क्रैश न हो। साथ ही फोर्स लैंडिंग के प्रयास किए जा रहे हैं। विमान के फोर्स लैंडिंग की आशंका को देखते हुए रनवे के पास सुरक्षा बल, एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड की टीम को तैनात किया गया। इससे यात्रियों में और ज्यादा डर पैदा हो गया। इस बीच पायलट ने ऐलान किया कि आखिरी बार लैंडिंग के लिए प्रयास किया जा रहा है और लोग कुर्सी से खुद को बांध ले। इसी बीच चमत्कार हो गया। इस बार विमान के लैंडिंग गियर खुल गए और एटीसी ने पायलट को बताया कि आप अब सुरक्षित उतर सकते हैं। इसके बाद विमान सुरक्षित तरीके से उतर गया। तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए।
जो देता है flywheel aviation academy.
Flywheel aviation academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel aviation academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.